हाईवे पर चलते कंटेनर का ताला काट कर चोरी के मामले का स्पी दीपक कुमार शुक्ला ने पुलिस कंट्रोल रूम में किया खुलासा एक आरोपी रासत में अनिकी तरास जारी ठीक्री टी आई अजर रजोरिया की छह मां की मेनत रंगलाने पर स्पी ने पूरुसकार देन की घुष्टना की कंजर गिरो द्वारा मुंबई आगरा हाईवे पर चलते कंटेनर का ताला कटर से काटके मेडिकल बॉक्स और अने समान की चोरी का परदा फास करते हुए पुलिस कंट्रोल रूम में प्रेसवार्था में खुलासा कर बताया आरोपी सुनी उस्यों से जा सब्सक्रादी है यह लोग चलते वहां से कंटेनर का ताला काट कर चोरी की वारदात को अंजाम देते थे देखे इसमें मा जुलाई में हमारे पास एक शिकायत आई थी कि जो हाईवे है उस पर एक ट्रक कटिंग की वारदात हुई है और उसमें से कुछ मोबाइल बॉक्स गायब हैं जिसको तब से ही हमारी टीम लगाता डेवलप कर रही थी उसमें अलग-लग साक्षे हम लोग जुटा रहे थे और इसमें अभी हमको सफलता मिली है हमने एक विक्ति को गिरफतार किया है जिनके पास से पाचास से जादा मोबाइल हमने बरामत किये हैं और इसमें मुख्य आरोपी को हमने गिरफतार किया है इनके साथ ही कुछ अने लोगों के नाम भी है जिनकी तलाश में हमारी टीमें जूटी है इत्तफाक की बात है कि जब हमने इनको गिरफतार किया उस वकत भी एक वारदात करके ही लोट रहे थे और एक अन्य ट्रक की कटिंग का ज इनको हमने इञ चूब का इनको मेडी सबस्थे जब किया है यह देवाश करते गन सचनेकी असे लिएले कंप यह चैनल में जैसा शाल को हमने पठिया तक दसलाग से उपर कि उसकी जो टीम थी पिछले 5-6 महीने से इस केस को डेवलप कर रही थी, हमारे DSP कुंदन मंडलोई के नित्रतु में, हमारी साइबर की टीम और हमारे थाना प्रभारी लगातार इसमें लगे हुए थे, और कुल जप्ती लगवग इसमें 40 लाग के करीब की है, 10 लाग के मोबाइल फो कि अ ऑन्म खी लगव खिर समें 30 लाग के क्वारी दाना प्रभारी लगवए लगे हमारे लगे हमारे भेववग दित्वारा इसमेंगलोई के लगववभंवभ श्मलोई कर व कमो जाववदन मं लेववशग निए निए रहा क्या लुँरूब मारे रहीव़ग